दोस्तों, रैपिडो की तरफ से एक नया अपडेट अभी यहाँ पर आया है, जिसमें रैपिडो एक नए सर्विस की यहाँ पर शुरुआत करने वाला है। ये सर्विस सी टू सी रहने वाली है, यानी कि कस्टमर टू कस्टमर। इसमें पार्सल डिलीवर किए जाएंगे, जैसे कि पोर्टर, बोर्जो और उबर में भी अभी इस सर्विस पर काम चल रहा है। तो इसी तरह से अभी रैपिडो भी इस सर्विस को अभी लाने वाला है। तो इसके लिए आप लोगों को कुछ फॉर्म यहाँ पर सबमिट करने हैं और साथ ही साथ ऐप में कुछ आपको सेटिंग है जिसे आपको इनेबल करना है। तो सारी चीज़ें मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। अगर आप Rapido में यहाँ पर फूड डिलीवरी पर काम करना चाहते हैं तो ऑलरेडी यहाँ पर फूड डिलीवरी पर काम चल रहा है और फूड डिलीवरी में भी अभी एक नया rate card आया है जिसमें अभी इंसेंटिव स्लैब काफ़ी अच्छा दिया जा रहा है। तो वो rate card भी मैं आप लोगों को आगे बताऊंगा, लेकिन जो ज़रूरी अपडेट है वो पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ। यानी आने वाली जो ये नई सर्विस है इसमें अगर आप काम करना चाहते हो तो उसके लिए आपको एक जो सेटिंग है उसे आपको इनेबल करना पड़ेगा और साथ ही साथ एक फॉर्म आपको यहाँ पर फिलअप करके देना पड़ेगा। तो पहले मैं आप लोगों को Rapido food delivery पे जो भी इंसेंटिव स्लैब दिया जा रहा है वो किस तरह से मिल रहा है वो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, यहाँ पर आप डेली पाँच सौ रुपये का एक्स्ट्रा यहाँ पर आप इंसेंटिव कमा सकते हो। उसके लिए आपको जो टाइमिंग दिया गया है वो टाइमिंग है सुबह 11 बजे से लेकर शाम 12 बजे तक का ये टाइमिंग है। इसमें अगर आपके 20 राइड अगर आपके कंप्लीट हो जाते हैं तो आपको पाँच सौ रुपये एक्स्ट्रा यहाँ पर बोनस मिलने वाला है। साथ ही साथ इसका जो rate card है मैंने आपको इससे पहले वीडियो में मैंने आपको बताया था, फिर भी शॉर्ट में मैं आप लोगों को बता देता हूँ। इसका जो rate card है, rate card में आपको एक ऑर्डर पे मिनिमम आपको तीस रुपये यहाँ पर दिए जाते हैं, जो कि चार किलोमीटर के अंदर की ऑर्डर होती है। Then चार किलोमीटर के ऊपर की जो भी ऑर्डर है उस पर आपको नौ रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से पैसा मिलता है। तो इसका जो rate card है वो भी अभी काफ़ी अच्छा मिल रहा है। और साथ ही साथ जो इंसेंटिव है, इंसेंटिव आप जैसे यहाँ पर देख पा रहे हो, अगर आपकी एक राइड कंप्लीट हो जाती है तो आपको उस राइड पे पाँच रुपये एक्स्ट्रा मिलेंगे। इसके बाद अगर आपके और दो राइड कंप्लीट हो जाते हैं तो पंद्रह रुपये फिर एक्स्ट्रा आपको दिए जाएंगे। इसके बाद आपके और तीन राइड कंप्लीट हो जाते हैं तो आपको चालीस रुपये मिलते हैं। और लास्ट अगर आपके बीस राइड कंप्लीट हो जाते हैं तो आपको टोटल यहाँ पर पाँच सौ रुपये आपको डेली बोनस यहाँ पर दिया जाता है। अब इसके बाद देख लेते हैं कि जो अभी रैपिडो नए सर्विस को अभी लाने वाला है तो उसके लिए आप लोगों को अपने ऐप पर जाके किस आपको ऑप्शन को आपको इनेबल करना है वो यहाँ पर देख लेते हैं। तो जैसे आप यहाँ पर रैपिडो का अपना ऐप आप ओपन कर लोगे, यहाँ पर आप लेफ्ट साइड में जो ऊपर ऑप्शन देख पा रहे हो ये तीन आड़ी डंडिया है, इस पर आप जैसे क्लिक कर देते हो इस तरह से सारे ऑप्शन ओपन हो जाते हैं। अब यहाँ पर आप लोगों को एक सर्विस मैनेजर का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा। तो जैसे आप सर्विस मैनेजर पर क्लिक कर दोगे इस तरह से आप लोगों को इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब जैसे आप यहाँ पर देख पा रहे हो फूड डिलीवरी जो सर्विस है वो तो अभी यहाँ पर हमारी शुरू है। अब ये जो नई सर्विस आई है other delivery C to C, अब इसके लिए आपको क्या करना है, आप आपको इस तरह से ये जो इंटरफेस है ऐसा नहीं दिखाई देगा। मैंने इस सर्विस को यहाँ पर अभी इनेबल कर दिया है इसलिए इस तरह से दिखाई दे रहा है। तो अभी ये जो मेरी सर्विस है ये प्रोसेसिंग में है, यानी मैंने रिक्वेस्ट भेज दी है। अब कंपनी की तरफ से इस पर जो भी अपडेट आना है वो मुझे यहाँ पर ऐप पर अभी मिल जाएगा। तो अब आपको क्या करना है, आपके सामने जब ये अदर डिलीवरी का आपको ऑप्शन दिखाई देगा तो इस अदर डिलीवरी के सामने आप लोगों को एक्सेप्ट का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा, तो आपको उस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप उस सर्विस को आप एक्सेप्ट कर लेते हो, इस तरह से इंटरफेस दिखाई देता है। यहाँ पर आप जैसे देख पा रहे हो रिक्वेस्टेड सक्सेसफुली, यानी आपने सर्विस को एक्सेप्ट तो कर लिया है। अब इसके बाद जो भी रैपिडो की जो टीम है उनकी तरफ से आपको इस पर जो अपडेट है वो आपको तुरंत मिल जाएगा। तो दोस्तों ये जो अभी सर्विस है सी टू सी यानी कस्टमर टू कस्टमर, इसमें पार्सल कैसे होते हैं, कोई भी बंदा अपने दुकान से या अपने घर से कोई भी पार्सल है जो उसी सिटी में किसी और एरिया में भेजना चाहता है, तो वो पार्सल हम यहाँ पर किसी और लोकेशन पर हम लेके जाके हम वहाँ पर ड्रॉप करते हैं। तो इस तरह से जैसे कि पोर्टर, बोर्जो और अभी ऊबर में, ऊबर कनेक्ट में भी अभी इस सर्विस पर काफ़ी अच्छा काम हो रहा है। तो उसी तरह से अभी यहाँ पर Rapido में भी काम किया जाएगा। इसमें जो इंसेंटिव स्लैब है वो भी काफ़ी अच्छे मिलते हैं और इसमें जो किलोमीटर का पैसा है वो भी काफ़ी अच्छा दिया जाता है। इसलिए इस सर्विस में अभी पोर्टर, बोर्जो और ऊबर में लोग अच्छा अर्निंग भी कर रहे हैं। तो अभी एक यहाँ पर रैपिडो की तरफ से भी अभी इस सर्विस पर काम किया जाएगा। तो बस वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। चलिए थैंक यू सो मच, मिलते हैं अगले वीडियो में।